जाना है, why the hell I should give 8% का debenture 1% में, market में 6 तकार बिल रहा है, तो मैं भी होड़ा मला एक खालू, तो debenture will be issued at a premium, debenture will be issued at a premium, 100 का debenture जायागा, करीब करें 120 में, 130 में, उपर का 30 रुपीस क्या होगा, 25-30, that's a profit of the country, उसको बलते है debenture premium, क्या बोलते हैं, debenture premium, share पे कैसा, share premium होता बैसे debentures पे, debenture premium, is this clear, debenture premium is the profit and debenture discount is the loss, which type of expense is debenture discount, it's a deferred revenue expenditure, it's a deferred revenue, क्योंकि एक पार launch होगा है debenture, हर साल को होता नहीं है, एक पार launch होगा है, तो वो, एक साल में पुरा खंचा नहीं दिखा थे, अगर 100 का debenture 80 में दे रहे हो, तो 20 रुपी आमने जीशे डाल रहे 100 का debenture 80 में दे रहे हो, मतलब कि आप क्या बोल रहे हो उसको, कि तू आज हमें 80 दे, हम future में तुझे कितना देगे, 100, तो 20 रुपी जीशे दिया जाएगा, उसको बोलता है, discount, क्या बोलता है, discount, वो discount on issue of debenture is a deferred revenue expense, उसको कितने साल के उपर write-off किया जाएगा, any idea, जितने time का debenture, जितने time का debenture, logics इतने साल debenture का पैसा हम आपरा, उतने साल के उपर expense, 5 साल का यह, 5 साल को, 6 साल का है, 6 साल का है, 3 साल का है, is this clear, यहां तक सम्झाया, अभी अगर debentures at par issue हो रहे है, तो what is the journal? BANG TO DEVENNGEURS TRAIN अगर AT PREMIUM पे ISSUE हो रहे BANG BANG TO DEVENNGEUR TO DEVENNGEUR PREMIUM BANG TO DEVENNGEUR TO DEVENNGEUR PREMIUM और अगर DISCOUUNT पे होगे BANG DISCOUNT पे हो BANG DISCOUNT पे ISSUE OF DEVENNGEURS TO DEVENNGEURS यह तो सुपल है Agora DEVENNGEURS में इनको और चीज आदगा यह तो सब शेर्समें भी याद आपना इसकाउंट में नहीं है, चैसार नोट अलाओद तो इस्वाइड अटिसकाउंट में कर सकते हो लोजी सम्झाऊंग थे क्यों प्रिमियों डिवेंचर का दिसकाउंट प्रिमियों इसे रिलेटेट ओट मार्के डेट और इंटर एड़ उसके बाद एक और चीज मेंडर करती है कि कम्पनी कितनी फ्रॉंग है तो उसको एना evaluate किया जाता है वो क्रिसेल, आइक्रा, केर, रेटिंग ये सब सुना है क्रेटी ट्रेटिंग एजन्सीज हो था है क्रिसेल, आयक्रा, केर, ये सब रेटिंग एजन्सी है जैसे एक मीणमे चैसी सुना होगा या स्टार्डेट सेट पूर सुना होगा पर को और अबर लोगों क्या घरदे है पूरा ग्ग्राओं przysz पर आपर सी कॉमद कर ते है कि ये कंपणी अच्छी है या उसके बाद ग्रेड जाते हैं तो ट्रिपल ए ट्रिपल ए ट्रिपल ए प्लस वाले बेस्टोट एंड डा आईरेनी इस जब सब्प्राइम क्राइसिस आया था या जब आयल एफस क्राइसिस आया था इंडिया वे जो सब क्राइसिस बॉंड डीफॉल्ट हो गए वन्हों लोग चुका नहीं पाए पैसे वो सारे के सारे बॉंड ट्रिपल ए प्लस के ग्रेट तो रेटिंग एजन्सीस पे भी जादा बरोसा किया ही था लोगो भी पैसा खिलाके यह लोग रेटिंग करवा लेता उसके लिए भी भापस एक्सपर अडवाईज या फिर जैसे mutual fund for shares होते हैं जैसे mutual fund for bonds होते हैं debt mutual fund क्या बोलते हैं? debt mutual fund that is always same word rather than going into individual points अभी coming back to rating मतलब जिसका rating high होता है उसका price comparatively market में थोड़ा high चला है और जिसका कम होता है rating उसका price भी कम होता है कोई को जा ऐसे गए कुछ रहे companies होते हैं कि पता है पैसा ही वापस नहीं आएगा तो उसका 100 रुपे कम उन सार रुपे में मिल रहा हो 60% yield, 18% yield अठाटो का interest लाएगा, interest की भी लेगा तो अठाटो का interest लाएगा 100 रुपे लोगे, 18 रुपे लेगे, बैठ जाएगा तो ऐसे आप ही काते हो points होता है, उनको कहा जाता है, junk points उनको बोला जाता है, junk points अभी, coming back to the different part at the time of issue basic issue पाता हुने समझा, bank to debenture, bank discount to debenture, debenture premium अभी एक और element होता है, उसको बलते है, premium on redemption of debenture premium on redemption of debenture, premium on redemption of debenture, please listen इसमें क्या होता है, एक company जो है, आज 100 रुपे का debenture issue कर रही है, हाँ, 5 साल का, और तभी issue के बग, उसके agreement में एक चीज़ मेंशन होगी, कि आज आज आप हमें 100 रुपे दो, इंट्रेस तो हम देंगे, हाँ टके के इसाब साब को, और 5 साल बार, जब चुकाने की बारी आएगी, तब आपको 100 ही देंगे, 110 देंगे, 110 देंगे, तो उस 10 रुपे को बोला जाता है premium on redemption of demand, क्या बोला जाता है, तो future में, कंपनी क्या बोल रही है, आपको 100 ही मिलेगा, 110 मिलेगा, क्या मिलेगा 110, तो वो होता क्या, एक्छली वो तो 10 रुपे एक्स्ट्रा मता है, वो और कुछ नहीं है, आपके 5 साल का interest की है, एक साथ दे लिए, 5 साल का, तो बेसिकली कंपनी को साइद 9 टकर में launch करना था, लेकिन कंपनी सोचा, 8 परसन में करते हैं, और जो 1 टका है, वो उनलोग 5 साल का मिला के, साथ में दे दे, 5 साल का compound करके, साथ 10 रुपय कुछ एक्स्ट्रा पैसा नहीं रहता है, वो क्या होता है, आप ही का interest होता है, वो जमा करके आपको कब मिलता है, that is called premium or redemption of dimension, एक साथ मिलता है, तो जब ऐसा होता है, जब future में premium promise किया जाता है, तब entry थोड़ी सी सेली हो जाती है, क्या हो जाती है, bank to 8% dimension, समझो प्रिप्रिशन टेशन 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 कीया है, 100 रुपय बाद, तो bank to 10%, sorry bank to 8% debenture भी 10 लाट्स, यह तो basic entry हो ही, अब कमपनी क्या promise करिये, in future we'll pay 10% extra, in future we'll pay 10% extra, that's called premium on redemption of debenture, this is another liability for the company, like debenture is a liability, this premium on redemption of debenture is a liability, कितना extra 10%, 10% of what, face value, everything is taken on face value, so this is 1 lakh, तो अभी debit में क्या, देखो, यह 10 लाट के लिए तो पैसे मिले, बट क्या यह 1 लाट के लिए पैसे मिले, यह तो 10 लाट के लिए पैसे मिले, यह तो 10 लाट के लिए पैसे मिले, यह तो 10 से जना पड़ेगा, तो यह कौन से अ on issue of debenture, loss on issue of debenture, again, loss on issue of debenture, just like discount, is what type of expense, deferred debenture, and it will be return on for how many years, the life of the debenture, 5 years यह तो 5 years, 10 years यह तो 10 years, 8 years यह तो 8 years, is this clear, तो जब भी आप future में, redeem करने के मक्त, premium promise कर से हो, तब यह extra entry कर देने की, loss on issue of debenture to premium on redemption of debenture, what is premium on redemption for the company, liability, यह भी liability, यह भी liability, यह भी liability, यह premium profit नहीं है, debenture premium profit है, what is debenture premium, issue यह और जाला पैसा आ गया, उसको चुकाने का शरूवर, नहीं है, वो हड़ लेगा company, वो शहरूर को belong करता है, समय में आ रहा है, यह कौन सा premium है, premium on, future में extra देने का promise, उसके सामने पैसा नहीं है, उसके सामने क्या डवी होता है, loss on issue of debenture, बात समझाए, अभी, discount on issue is also deferred revenue, loss on issue is also deferred revenue, दोनों को एक आगाउन में लिख सकते हो, हर बात, loss, loss on issue में सब कुछ क्लब करके लिख सकते हो, तो भी चलेगे, ओके, तो सौ बात की एक पार, जब भी debenture का issue होता है, चेक कर लिए, कि future में कुछ extra promise तो नहीं कर, अगर future में extra promise कर रहे हो, तो यह चिप का देने का, loss को debit रहे हो, premium on redemption को, रहे हो, समझा है, loss को debit, premium on redemption, यह extra what is this premium, your own interest, given, not every year, but it is given together, after compounding, और for 5 years, 6 years, 7 years, बात में, क्या बोला में नहीं, नॉर्मल issue में और premium on redemption में क्या परागया, नॉर्मल issue में future में कुछ extra promise, नहीं, premium on redemption में future में extra promise कर रहे हो, जब भी future में extra promise करे हो, क्या extra करनेगा, loss to premium, loss to premium, यह extra, now take the sum, sum number, यह extra, now take sum number 15, page 243 यह extra, now take sum number 15, here we go, Mickey Limited issued 1008% banget, what is that 8% rate of interest, you got it, और 100 इंच रिपेबल एक देंड आप 10th year पास जर्णल इंच अशुमिंगाट अभी देरा 6 पॉसिबल सिनारियो आपनी तो 6 अलग अलग इंच इंच अभी है अलग शिक्स अर दिप्रेंट इस अलग शिक्स अर दिप्रेंट इस क्यार दो अभी इच फर्स वर्ण इस्यू डड फाइफ परसंट डिसकाउंट एल रिपेबल एड पार तो इश्यू कैसा हो रहा आपका डिसकाउंट मतलब आज सौर रुबे का डिपेचर पांस परसंट डिसकाउंट पे जा रहा है मतलब कितने पे जा रहा है 95,000 रिपेबल एड पार मतलब फूचर में कितना रिपे करने का प्लानिक सौ आज इने इच्टर लो तो सिंपल एंट्री फॉर इश्यू सिंपल एंट्री फॉर इश्यू इस बाइंग डिसकाउंट अनग तो बाइंग डिसकाउंट और issue of debentures debit to 8% debenture bank discount diventer, यह समझाया bank discount diventer गया दिवाउंट रिपेबल एड पार है रिपेबल आइड पार है तो future का कोई extra entry आईगा कि नएक future का कोई extra entry आईगा कि नएक नहीं आएगा कि आएगा अब इच अमांट कैसे लिख जाए 1000 डिवेंचर है 100 उपे कैं डिवेंचर में जो face value आएगी 1 lakh जैसे share capital में face value जैसे डिवेंचर में face value और discount कि इतना है 5000 Hello तो यह आएगा 5000 और bank में कितना आना ची 95,000 Is that right? So this is Issue being Same question copy Issue of 1000 8% adventures Aan bolou अभी वोई थाप देने का Issue of 1000 8% adventures At 5% discount Repayable At Repayable at Power Repayable at Power वोई फ्यूचर हो कुछ एक्स्टा प्लान कर रहे हूं Future बेने का पैसा नई जा discount पे काई को Issue क्या होगा Company ने Market rate high एक reason पहला main reason Market rate of interest का होता है Second reason होता है Quality of the company जो थोड़े B grade होता है B plus Double B Triple B वाले C grade वो सब इसमें जाता है इसमे आपका discount discounted price Is it clear? Now Second one Issue at par repayable at 5% premium मैंने जो एक्जामपल अब भी भी बता है Issue at par तो आज के date में तो par पे जा रहा है तो उसका entry क्या है bank तू 8% debenture पहले वो कर दो कितना आएगा एक लाग Issue at par Issue at par लेकिन रेपेबल आएग रेपेबल आएग रेपेबल आएग प्रीमियम मतलब समझ में आया क्या हो future में extra देने का promise कितना 5% में तो कितना 5000 1,00,000 प्रेपेबल का 5% 5000 उसके लेकि extra entry करने का लेकिन रेपेबल आएगा लॉस on issue of debenture debent to premium on redemption of debenture what is this premium on redemption for the business libel libel and what is this loss deferred delivery समझ मैं ये premium actually आपका interest ही है जो आपको compound होके बिला फोड़ा being same copy करने का issue of 1008% debentures of 100 each at bar repayable at 5% premium okay आपको ये समझ मैं okay now go for third one all the cases are independent of each other issued at a premium of 10% repayable at par issued at a premium लब 100 का debenture कितने मैं जा रहा है 110 and repayable at par तो कुछ एक्स्ट्रा करने की जोरो हो जा so what is the entry for issued at premium bank to 8% debentures to what either you write debenture premium or you write security premium okay as I told you security premium is a common account which can be used for both shares and debentures okay either I debenture premium or write securities premium simple and amounts के चलिए debenture में तो face value आएगा एक लग premium आपका I think 10,000 है और यहाँ पे आएगा एक लाग 10,000 आज ही company को ज्यादा पैसे मिलने narration इस्ट्रें issue at premium repayable at par repayable at par future का को एक्स्ट्रा प्रॉमिस निया future का प्रॉमिस निया तो loss को premium आपने के जुरूरत नहीं तो ऐसे कितरे case possible है total 6 कैसे 6 issue at par premium discount repayable at par issue at par premium discount and repayable at premium can it be repayable at discount will anyone buy आपूम सौदों में आपको नबगर में आपान साएगा so that's not possible practically not possible now issued at a discount of 10% repayable at a premium of 10% issued at a discount and repayable at a premium so बताओ issued at discount K3 count bank discount on issue of debentures to 8% debenture तही बात weary तही बात एलो issue at the score of 10% है तो याना चाहिए 10,000 याना चाहिए 90,000 और याना चाहिए 1,000 राइट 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 एंड फ्यूचर में भी आप प्रॉमिस कर रहे हो कि आप कितना प्रेमियम दो 5% प्रेमियम प्रेमियम आप तो उसका एंट्री क्या होगा लॉस ऑन इस्च्छू ऑफ डेबेंचर डेबिट तू premium on redemption of debentures 5,000 loss to premium loss to premium loss to premium sanjhaginoy bull all of you want this getting it getting it narration is all said issue add discount repair issue discount market rate of interest ज्यादा हो इसके लिए ज्यादा हो फिर कंपनी की quality बोड़ी नबड़ी हो ये bonds में जैसे आप shares में पर जिरो दा और up stocks और इसके थू app के थू ऐसा इसमें भी कर सकते what then issue add premium ओ 5%, री डे राइवल डे प्रीम ओ 5% तो पहले तो issue add premium के entry के है और वो बताओ 9th bank to 8% virtue work then venture premium present security ये पहले ँरसी इन spends इसार इंप लिए देख तो तो कैसेसे डिखो कि आपंच्फ न जो एक लाद पाँच़ प्रीविएम और बैंक में ऐगा एक लाद पाँच हजार समझने हिस्वमि कि आप सब्सक्राइब आप मिशबजया? अप? ग्रो, जिरो दा, और अचे ना बॉंडस तरी तो? तेट इस गवर्मेंट बॉंडस इंद पर इस गोर्परेट बॉंडस गोर्मेंट बॉंडस तो ए कर स्वलिड़ों पर दो मैं तो विन 12 के तू करते है इसका T-will or Government Bonds तो है, Corporate Bonds नहीं है? Government Bonds और T-will और पर कोड़िस मला था वह ही है, RBI Bonds नहीं है पक्का? देखें अज़र मैं इस विंट 12 करके का आपया? I use that So, Wins 12 मैं आपको पूरा research research करके सारा Corporate Bonds का सब नहीं है या तो फिर उसके company के website पर याके ले लो, online. वाँ बर भी विला. Company website चीकेट है. That is. Okay? उती होता है, zero da में होता है. Geti money में भी है, zero da में भी नशाया. Points नो कट सतो. Now. See the issued at premium, repayable at premium issued at premium, repayable at premium तो यह issue at premium के अंड़ी होगई repayable at premium मतलब क्या है? extra future का promise करें एक्स्ता क्या करें loss on issue of debenture debit to premium on redemption of debenture, okay, this is 10,000, 10% of phase 1, everything on phase 1, everything on phase 1, is this clear, have students confused are they, it's part, debenture premium and premium on redemption of debenture are both same, what is the debenture premium, extra profit, वो अपना ही हो, उसको चुकाने के सरु दिया, what is premium on redemption of debt? वो अपना ही अपना ही अपना को देना पढ़ा है? इसके लिए लोस को रखावा, deferred revenue expense And the last one, issued at par, repayable at par, that is what? Banned to 8% debenture, that will be 1 Banned to 8% debenture, that will be 1